दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे channel SS digital India में। आज मैं आपको बताऊंगा कि गूगल मैप के अंदर आप अपनी प्रॉपर्टी या लैंड का मैप किस तरह से क्रिएट कर सकते हैं और उस मैप को क्रिएट करके आप किसी के साथ अगर शेयर करना चाहते हैं तो वो शेयर भी आप किस तरह से कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने अपना वेब ब्राउज़र ओपन किया और मैं गूगल ओपन करता हूँ। गूगल का होम पेज पे मैंने इसको सेट किया हुआ है और यहाँ से मैं गूगल के जो ऐप बटन है उस पर क्लिक करता हूँ और यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है मैप्स पे। जब आप मैप पे सेलेक्ट करते हैं तो अब उसके बाद में लेफ़्ट के जो लेफ़्ट कॉर्नर है उसमें आपको टॉप में देखेंगे ये होता है मेनू टैब। आपको इसमें मेनू टैब पे क्लिक करना है। जब आप मेनू टैब पे क्लिक करते हैं तो ये आपके सामने एक लिस्ट अपीयर होती है। इसमें आपको सेलेक्ट करना है your place और your place में आपको सेलेक्ट करना है मैप्स और मैप में आपको सेलेक्ट करना है Create Maps. जब आप Create Maps पे क्लिक करते हैं तो ये एक नया वेब पेज ओपन होता है। ये जो है वेब पेज अपीयर हुआ, इसमें आप देखेंगे टॉप में सर्च का होता है। यहाँ से आपको वो सर्च करना है एरिया कि आपकी प्रॉपर्टी कहाँ पे है, तो वो यहाँ से आप इजी वे में सर्च कर सकते हैं। और इसके बाद में आप देखेंगे यहाँ पे ये जो एक डायलॉग बॉक्स है, इसमें आप देखेंगे कि अनटाइटल्ड मैप ये भी अपीयर हो रहा है। यहाँ पे ये अनटाइटल्ड मैप इसलिए है कि अभी तक मैंने इसका नेम डिफाइन नहीं किया है। और अगर यदि आप यहाँ पे इसके ट्रिपल डॉट जो यहाँ पे कोई राइट कॉर्नर पे देखेंगे, जब इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ आप देखेंगे new map, copy map, open a map, move to trace, set default view, कुछ इस तरह के ऑप्शन होते हैं जो कि मैं आपको ये बारी बारी से स्टेप बाय स्टेप मैं इनका क्लियर कर दूंगा। तो अभी आप देखेंगे कि न्यू मैप, अभी मैंने क्या किया, इसमें कोई मैप अभी मैंने क्रिएट नहीं किया है। तो ये न्यू मैप क्रिएट करने के लिए अगर इसकी कॉपी आप क्रिएट करते हैं तो ये कॉपी करने के होता है बाद में। अभी मैंने अभी जैसे मैप क्रिएट नहीं किया तो अब इसमें मैं डबल क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे जो होता है अनटाइटल्ड मैप है, इसका मैं नाम जो है डिफाइन कर देता हूँ प्रॉपर्टी, यानी माई प्रॉपर्टी।
माई प्रॉपर्टी। और अगर आप डिस्क्रिप्शन इसका देना चाहते हैं तो दे दीजिए, नहीं देना चाहते हैं कोई इशू नहीं है, आप इसे सेव कर दीजिए। और उसके बाद अब आपको देखेंगे यहाँ पे जो है ये कुछ अलग से और ऑप्शन दिए गए हैं। इसमें होता है मेजर डिस्टेंस एरिया, तो इसका जो यूज़ किया जाता है, आप एरिया का जो मेजरमेंट होता है वो डिस्टेंस आप इससे कैलकुलेट कर सकते हैं। और इसके बाद में डायरेक्शन का होता है एड डायरेक्शन, और ये होता है ड्रॉ ए लाइन, जिसका यूज़ मैं आपको अभी करना बताऊंगा। और ये होता है ऐड मार्कर, आप इसमें कोई मार्कर ऐड करना चाहते हैं। और ये होता है सेलेक्ट आइटम, कि आप आइटम को सेलेक्ट कर सकते हैं। और ये अंडू और रीडू होते हैं। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, वो प्रॉपर्टी सेलेक्ट करनी है। जैसे अगर आपकी कहीं पे प्रॉपर्टी है, कोई लोकेशन है आपकी, तो उससे सर्च करेंगे और सर्च करके आप वहाँ से ऐड करते हैं। जैसे मान के चलिए अभी दिल्ली के अंदर कोई प्रॉपर्टी है, तो मैं यहाँ से जो है दिल्ली को जो है जूम इन करता हूँ यहाँ से, और यहाँ आप देखेंगे कि बेस मैप, आप बेस मैप यहाँ से चेंज कर लीजिए और ये सेकंड नंबर जो सैटेलाइट व्यू होता है आप वो सेलेक्ट कर लीजिए। तो जैसे आप सैटेलाइट व्यू पे करते हैं, अब यहाँ आपको वापस आप कीजिए जूम इन, इसे मैं क्लोज कर देता हूँ। अब देखिए जैसे कि ये जो एरिया है, ये वाला एरिया, अब मुझे इसको जो है इसका एक मैप क्रिएट करना है। तो मैप क्रिएट करने के लिए मैं यहाँ क्लिक करूँगा ड्रॉ ए लाइन। जब मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो पहला इसमें ऑप्शन आता है एड लाइन और शेप्स। जब मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो देखिए मेरा जो कर्सर पॉइंटर है वो प्लस के इसमें कन्वर्ट हो गया। और यहाँ से अब आपको ड्रॉ करना है, जैसे कि मान लीजिए यहाँ से मैं क्लिक करके ड्रैग करता हूँ यहाँ तक, ये मैंने ड्रैग किया और ड्रैग करने के बाद में आप अपनी प्रॉपर्टी का जितना एरिया है वो एरिया आप यहाँ से सेलेक्ट इसमें कर सकते हैं। अब यहाँ जैसे मैंने सेलेक्ट किया, ये देखिए अब ये मैंने क्या किया, मेरी जो प्रॉपर्टी थी, जो मेरा एरिया था वो मैंने पूरा सेलेक्ट किया। और सेलेक्ट करने के बाद में अब आप इस एरिया का अगर नाम देना चाहते हैं तो इसमें आप दे दीजिए Plot Area.
और इसका अगर आप डिस्क्रिप्शन देना चाहते हैं तो वो दे दीजिए, अगर मुझे कुछ नहीं देना अभी तो मैं इसे डायरेक्ट सेव करता हूँ। और सेव करने के बाद में अब देखिए यहाँ पे जो है गूगल ने इसका एरिया कैलकुलेट किया है, तो यहाँ पे दिखा रहा है zero point nine double zero hectare. तो ये जो टोटल एरिया है वो दिखा रहा है। और अगर मीटर की बात करते हैं तो मीटर इसके अंदर आ रहा है 454 मीटर। और इसके अलावा आप देखेंगे यहाँ पे ये स्टाइल का ऑप्शन है। अब इसमें अगर आप इसकी स्टाइल चेंज करना चाहते हैं कि जैसे भी इसका जिसका लेआउट का कलर है आपने जैसे चेंज करना चाहते हैं तो वो कलर आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ से चेंज कर सकते हैं। जैसे कि मैंने कलर इसका चेंज कर दिया। और अब इसमें देखेंगे कि इसकी ट्रांसपेरेंसी आप कितनी रखना चाहते हैं, अगर ज़्यादा रखना चाहते हैं या कम रखना चाहते हैं तो ट्रांसपेरेंसी अपने अकॉर्डिंग जिस जितनी आप सेट करना चाहते हैं वो सेट कर सकते हैं। और अब बॉर्डर की जो विड्थ है, अगर आप विड्थ इसमें चेंज करना चाहते हैं तो ये देखिए बॉर्डर की विड्थ अपने अकॉर्डिंग आप जैसे चाहे वैसे आप इसमें सेट कर सकते हैं। और मैंने इसे किया क्लोज़। और इसके अलावा अगर आप इसमें कोई एडिट करना चाहते हैं तो एडिट भी आप यहाँ से कर सकते हैं। नेम अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो वो भी कुछ नहीं करना, इसे कैंसिल कीजिए। और इसके अलावा ऐड इमेज और वीडियो, अगर आपकी ये प्रॉपर्टी की कोई इमेज आपने कैप्चर की हुई है या कोई वीडियो आपने बना रखी है तो वो आप यहाँ से इसमें ऐड कर सकते हैं। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए अपलोड के लिए पूछेगा कि अपलोड आप पे आपके सिस्टम पे है तो आप चेक करेंगे यूअर फ़ोटोज़ या आपके गूगल ड्राइव में है। जैसे मान के चलिए मेरी ये प्रॉपर्टी है, जैसे ये वाला फ़ोटो है, इसे मैं सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ मैंने किया सेलेक्ट और इसे मैं कर देता हूँ सेव। ये मैंने किया सेव। तो जो इमेज मैंने अभी यहाँ पे ली है वो इसके अंदर क्या होगा, वो इमेज ऐड हो गई है। और अब मैं इसे कर देता हूँ क्लोज़। और अब मैं इसे जब वापस देखिए जो एरिया अभी मैंने सेलेक्ट किया था, यहाँ पे देखिए जो सेलेक्ट आइटम का होता है, इसे आप सेलेक्ट करके जो पॉइंट है इसे आप ड्रैग भी कर सकते हैं इजी वे में। और अगर आपको ये ड्रैग नहीं करना है तो आप वापस इसे जो है बाहर आप क्लिक करेंगे तो ये पूरा आपका मैप ड्रैग ड्रैग हो जाएगा। अब उसके बाद यहाँ पे आप देखिए जो सेकंड ऑप्शन होता है इसके अंदर ऐड मार्कर, तो जब आप ऐड मार्कर पे क्लिक करते हैं तो आप जैसे कि मान लीजिए आपने यहाँ पे क्लिक किया और क्लिक करके आप यहाँ पे देना चाहते हैं कि आप इसका मेन गेट, आपने इस पे दे दीजिए गेट वन, इसका आप डिस्क्रिप्शन में दे दीजिए मेन गेट, और मैंने इसको किया सेव। अब यहाँ पे जब आप इसके स्टाइल में क्लिक करेंगे तो अब इसे, इसका अगर आप व्यू चेंज करना चाहते हैं तो आप इसका ये वो सिंबल है वो भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। और इसका कलर जो भी आप देना चाहते हैं इसमें जैसे मोर आइकन्स, अगर इसके अलावा आपको कोई आइकन और चाहिए तो जब मोर आइकन पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप जो भी सिंबल आपको अच्छा लगता है वो गेट का सिंबल वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं।
जैसे मैंने सिंबल सेलेक्ट किया और मैंने ओके किया। और इसके अलावा जब अगर आप एक सिंबल अगर मार्कर आप और ऐड करना चाहते हैं इसके अंदर, तो वापस आप जाएंगे और यहाँ पे मार्कर होता है और ये आप यहाँ पे इस तरह से क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा आपका गेट नंबर टू, गेट टू, और इसे आपने सेव किया। और इसका भी सिंबल अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो स्टाइल में जाके यहाँ पे मोर सिंबल पे क्लिक करेंगे और मोर सिंबल में जाके कोई दूसरा भी जो भी सिंबल आप लेना चाहते हैं वो सिंबल आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। और मैंने किया ओके। अब इसमें आप देखेंगे यहाँ पे जो फर्स्ट नंबर का होता है मेजरिंग डिस्टेंस एंड एरियाज। अब इसमें क्या होता है कि अगर आपको इस एरिया का मेजरमेंट करना है कि तो मेजरमेंट पे जब आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करके अगर आपको कहाँ से लेके कहाँ तक, यहाँ से अगर आपको एरिया का जो डिस्टेंस कैलकुलेट करना है तो आप यहाँ तक ड्रैग करेंगे। तो ये देखिए टोटल अभी यहाँ तक का जो एरिया है वो यहाँ पे हो गया वन वन सेवन मीटर। और इसके बाद यहाँ तक का भी अगर आप एरिया कैलकुलेट करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक कीजिए। जहाँ जहाँ जितना एरिया आपको इसके अंदर मेजरमेंट जिस एरिया का लेना होता है, अगर जैसे आपको यहाँ तक का लेना है तो यहाँ पे भी इस तरह से आप सेलेक्ट करेंगे और जितने एरिया के अंदर आप कैलकुलेट करना चाहते हैं तो उसी हिसाब से आप इसको सेलेक्ट करके, तो ये देखिए, तो इस तरह से जो होता है आप अपने प्रॉपर्टी का या एरिया का मेजरमेंट आप यहाँ से ले सकते हैं। और अगर आप यहाँ अंडू करेंगे, अगर अंडू और रीडू, तो अंडू और रीडू करेंगे तो वो सारी स्टेप्स यहाँ से जो भी आपने की है वो हट जाएगी। जैसे अंडू मैं करता हूँ, मैंने गेट का ऐड किया था, तो इस तरह से वो सारी स्टेप्स जो अंडू हो जाएगी। अंडू और रीडू आप स्टेप्स में से अपने अकॉर्डिंग आप कर सकते हैं। और अब जैसे ही आपका ये मैप कंप्लीट होता है और कंप्लीट होने के बाद इस मैप को आप अपने किसी के साथ शेयर करना चाहते हैं तो आप यहाँ से जब शेयर पे क्लिक करेंगे और शेयर में आपको वो ईमेल एड्रेस टाइप करना है जिन पे आप ये शेयर करना चाहते हैं। जैसे कि मैंने अपना ये ईमेल एड्रेस है वो सेलेक्ट किया और सेलेक्ट करके मैं जैसे इस पे करता हूँ गोट इट और इस पर कर देता हूँ सेंड। अगर कोई मैसेज आप यहाँ पे टाइप करना चाहते हैं तो मैं मैसेज कर देता हूँ प्लीज़ चेक दिस एरिया और मैं इसे कर देता हूँ सेंड। और अब मैं अपनी ईमेल एड्रेस जो है जिस पे मैंने सेंड किया है उसे मैं ओपन करता हूँ।
तो ये देखिए वो मेल मुझे रिसीव हो गई है। और यहाँ पे देखिए अब जब मैं इस पर क्लिक करता हूँ और क्लिक करके देखिए जो मैसेज मैंने टाइप किया था वो मैसेज यहाँ पे रिसीव हो गया है, प्लीज़ चेक दिस एरिया। और जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूँ ओपन पे, तो देखिए जो एरिया मैंने ड्रॉ किया था और जो इसके अंदर मैंने स्टाइल जो भी मैंने सारा सब कुछ किया था वो सारा इसमें यहाँ पे ओपन हो गया है। बट ये क्या होता है, ये पब्लिकली नहीं है, ये आपका प्राइवेट मैप है। अगर गूगल मैप पे कोई भी अगर सर्च करेगा तो ये जो आपने या मैंने जो सेट किया है वो केवल मेरे पे ही शो होगा और जिन पर्सन्स को मैं शेयर करूँगा ये प्रॉपर्टी केवल उन्हीं को शो होगी, पब्लिकली ये नहीं शो होगी। अब वापस आ जाता हूँ मैं अपने उसी के अंदर मैप में, और अब आप देखेंगे इसमें सेकंड ऑप्शन होता है प्रीव्यू का। जब मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो अगर आप इसका प्रिंट आउट लेना चाहते हैं या इस एरिया का आप किसी और फॉर्मेट में सेव करना चाहते हैं तो देखिए अब यहाँ से आप ये प्रीव्यू हो गया। अब इसमें आप इसका जब प्रीव्यू प्रिंट करना चाहते हैं तो अगर जैसे आप करेंगे यहाँ पे प्रिंट मैप, जब यहाँ पे क्लिक करेंगे आप तो यहाँ पे होता है प्रिंट मैप। अब प्रिंट मैप के अंदर आप इसको पोर्ट्रेट में करना चाहते हैं या लैंडस्केप में करना चाहते हैं वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। और आउटपुट आपको क्या पीडीएफ चाहिए या इमेज जेपीजी में चाहिए। अब मैं जैसे पोर्ट्रेट में चाहिए, मुझे जेपीजी में चाहिए, और जैसे मैं करता हूँ इसमें प्रिंट, तो देखिए कुछ इस तरह से जो है ये मेरा एरिया प्रिंट होगा। तो अभी मैं इसे कर देता हूँ कैंसिल, और इसे भी मैंने किया कैंसिल। तो इस तरह से जो है आप अपने किसी भी प्रॉपर्टी का या एरिया का आप प्राइवेट मैप गूगल पे गूगल मैप से क्रिएट करके आप उसको इजी वे में शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।